कन्हैया जी, आप छात्र नेता रहे, कई आरोप भी लगे, अब राजनीति में और कहीं ना कहीं बेगूसराय से हम लोग ये अनुमान लगा रहे हैं कि आप चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए, जब हम छात्र नेता थे तब छात्र राजनीति में थे और छात्र राजनीति जो है वो देश के भीतर ही हो रही थी, तो देश की राजनीति में भी थे, लेकिन इसके साथ साथ हम विद्यार्थी भी थे, पढ़ते भी थे। उसी तरीके से हम आगे भी राजनीति और सामाजिक कार्यों से जुड़े रहेंगे, लेकिन अपने रोजी रोटी के लिए हम नौकरी करेंगे। और हम बार बार कह रहे हैं कि राजनीति में ये एस्टेब्लिश होना ज़रूरी है कि आप फुल टाइम पॉलिटिशियन नहीं हो सकते हैं। फुल टाइम पॉलिटिशियन यदि आप हैं तो आप फुल टाइम आपका ये सामाजिक राजनीतिक दायित्व है, लेकिन घर परिवार चलाने के लिए आपको काम करना चाहिए। इसीलिए कैरियर ऑप्शन हमारे लिए पॉलिटिक्स नहीं है। कैरियर ऑप्शन आज भी हम टीचर ही होना चाहते हैं, उसको लेकर के काम कर रहे हैं। जहाँ तक राजनीति का सवाल है, राजनीति में हम पहले भी थे, आगे भी कंटिन्यू करेंगे। जहाँ तक चुनाव का सवाल है, चुनाव को लेकर के मैं बार बार कह रहा हूँ कि ना हमारी पार्टी ने ना दूसरे जो है अलायंस पार्टनर ने अभी इस बात को लेकर के कोई औपचारिक बातचीत की है और ना ही ये बात अभी तय हुआ है, ना इसकी मुझे जानकारी है। जैसे ये आपको खबर मिली है वैसे ही मुझे भी खबर मिली है कि ये खबर चल रही है, लेकिन ये फैक्ट नहीं है। फैक्ट यही है कि अभी पार्टी के भीतर पहले जो है लोग अपना कैंडिडेट तय करेंगे, फिर उस कैंडिडेट को लेकर के अलायंस पार्टनर के साथ गठबंधन तय होगा, फिर अपनी अपनी पार्टियां अपने अपने कैंडिडेट का नाम देंगे, तब जाकर के फाइनल अनाउंसमेंट होगा। इस तरीके का कोई प्रोसीजर नहीं हुआ है। इन बिटवीन जो हम कर रहे हैं वो हम आपको बताना ज़रूरी समझते हैं कि इस देश के भीतर जिस तरीके से दिन दहाड़े संविधान की प्रति जलाई गई और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुर्दाबाद के नारे लगाए गए, हमारे लिए आज सबसे बड़ा सवाल यही है कि संविधान को कैसे बचाया जाए। संविधान बचेगा तभी देश बचेगा। इसलिए हम संविधान बचाओ देश बचाओ कैंपेन शुरू किए हैं, देश के अलग अलग हिस्सों में जा रहे हैं और जनता से सीधे जनसंवाद कर रहे हैं। हमारा मानना है कि जनता जो है, जिसके मुख्य सवाल जो हैं, उसको लेकर के मोबिलाइजेशन यदि होगा तो चुनाव और दल और दल की मजबूती और सरकार का बनना और गिरना ये उस प्रक्रिया में अपने आप होती है। ये हमारा प्राइम फोकस नहीं है। हमारा प्राइम फोकस यही है कि आज भी देश के बुनियादी सवाल को लेकर के जन आंदोलन कैसे खड़ा किया जा सके।
कहीं ना कहीं इस सरकार के विरुद्ध पूरे देश में आपका चुनावी पर्चा रहेगा 19 के लिए।
देखिए, हम सरकार के खिलाफ नहीं हैं, हम संविधान के साथ हैं। यह सरकार संविधान के खिलाफ है, इसलिए सरकार के खिलाफ हमको देखा जाता है। हम बार बार कह रहे हैं कि हमारी लड़ाई किसी व्यक्ति से नहीं है, हमारी लड़ाई विचारधारा से है। हमारी विचारधारा, पीछे लेनिन की मूर्ति जो है तस्वीर लगी है, तो उसमें लेनिन ने बार बार कहा है कि democracy is indispensable to socialism. Baba Saheb Bhimrao Ambedkar ने कहा है कि राजनीतिक लोकतंत्र से ही सामाजिक लोकतंत्र आएगा और सामाजिक लोकतंत्र को स्थापित जब तक नहीं करेंगे तब तक जो समाज के भीतर असमानता है उसको समाप्त नहीं किया जा सकता है। ये हमारी विचारधारा है। जिनसे हम लड़ रहे हैं उनकी विचारधारा ठीक इसके उलट है। वो मनुस्मृति के आधार पर कहते हैं कि समाज में ऊंच नीच रहना चाहिए। औरतें, जिन औरतों के पेट से वो पैदा हुए हैं, उनके बारे में कहते हैं कि उनके अंदर काबिलियत नहीं होती है, वो शंकराचार्य नहीं बन सकते हैं, वो शूद्र हैं, उनका काम सिर्फ और सिर्फ सेवा करने का है। तो ये मानसिकता और विचारधारा की लड़ाई है।
उस मुद्दे को लेकर के हम लोग जो जनता आज जूझ रही है उसको लेकर के संघर्ष कर रहे हैं। वही हमारा कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है जिसमें हम बार बार कह रहे हैं कि सबको शिक्षा, सबको काम, मजदूर को उनकी मजदूरी, किसानों को उनके फसल का दाम, अमीर हो या गरीब, हिंदू हो या मुसलमान, देश के भीतर सभी नागरिकों को, चाहे वो दलित हो या ब्राह्मण हो, सबको मिले बराबर का आत्मसम्मान, महिला हो या पुरुष हो, सबको मिले बराबर का आत्मसम्मान। ये हमारा बुनियादी सवाल है। और इन बुनियादी सवालों को लेकर के ये जो सवाल हैं जिसका एक हल हमारा संविधान हमको देता है, तो संविधान को बचाने की मुहिम को लेकर के हम गए हैं। और ये कोई राजनीतिक प्रोपेगेंडा नहीं है कि संविधान के ऊपर हमला है। आप देखिए जिस तरीके से लोकतंत्र के भीतर लोकतंत्र को भीड़ तंत्र में तब्दील किया जा रहा है, यह हमला साफ साफ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से जो शिक्षण संस्थान है उसको बंद किया जा रहा है, उस पर हमले किए जा रहे हैं, ये हमला दिखाई देता है। जिस तरीके से बोलने लिखने पढ़ने वाले लोग हैं उनके ऊपर हमला है, तो ये हमला साफ साफ दिखाई देता है। इसीलिए आज हम सब लोगों को एकजुट होकर के इस मुहिम में साथ होना चाहिए। ये हमारा प्राइम फोकस है, ये हमारा सामाजिक राजनीतिक लड़ाई है। दूसरी तरफ अपने जीवन यापन के लिए हम अब विद्यार्थी नहीं रहे हैं, पहले जैसे तैसे अपना पेट पालते थे और आज जो है मैं भी हूँ, परिवार है, माँ है, उसके लिए जो है हमको काम करना है। और उस काम को करते हुए, अपने परिवार के निर्वहन को करते हुए हम राजनीतिक और सामाजिक कार्य में भी कंटिन्यू करेंगे। जहाँ तक चुनाव लड़ने का बात है तो हम समझते हैं कि सामाजिक परिवर्तन में संसद भी एक महत्वपूर्ण जगह है और संसदीय लोकतंत्र में यदि हम भरोसा करते हैं, संविधान में भरोसा जताते हैं, सैद्धांतिक रूप से हम चुनाव के खिलाफ नहीं हैं, यही हमारा पोजीशन है।